हेलो एवरीबन वेलकम टू माई चैनल आज मैं आपको लेके चल रहा हूँ यहाँ पर आपको लगता है आप किसी और कंट्री में तो यहाँ पर आपको ओफिस, रेश्टुडेंट, कलब, कैफे देखने को मिल जाएंगे यहाँ पर आपको ओफिस मीटिंग या फिर किसी फ्रेंड से मिलना हो या फिर फैमिली गेट टुगेधर या फिर कोई पार्टी और्गनाईज करने हो तो उसके लिए एक बेस्ट प्लेस है यहाँ पर जो है फोरन कंडिसें लोग आते तो उन्होंने यहाँ का एटम स्पेर देखके जो इसका नाम रखा है वो रखा है मिनी दुबई तो चलते हैं साइबर आब और वहाँ पर कुछ एक्स्प्लोर करते हैं बाकि आप बने रहे इस वीडियो में वहाँ पर आपको कैसे जाना है या बहा की लोकेशन में सब इस वीडियो में बताऊँगा तो अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, शियर करें और सिस्क्राइब करें करें तो मेरे चैनल करें ra देन अगर आप यहाँ आना चाहते हैं तो आप मेट्रो से अपने विकल से या पबिक टांसपोर्ट से आ सकते हैं अगर आप मेट्रो से आ रहे हैं तो सिकंधर पूर से आप पैपूर्ट चेंज करसकते हैं या फिर आप सिकंदरपूर, एमजी रोड, इफकोचोफ, कोई भी मैट्री सेशन से आप ओटो कर सकते हैं और अगर आप अपने वीकल से आ रहे हैं तो ये दिल्ली और गुड़गाओं को जोडने वाले NH8 पर पड़ता है यहाँ पर आपको सभी रेश्टुडेंट कैफे मिल जाएंगे और यहाँ पर जो है कुछ ना कुछ प्रोग्राम अरेंज होते रहते हैं वैसे तो साइबर सिटी सुबर 11 बजे ओपन हो जाती है लेकिन अगर आप यहाँ आना चाहते तो यहाँ रात का व्यू अलग ही होता है तो आप यहाँ पर आओ तो ट्राइ करना कि आप यहाँ पर रात को ही विजिट करो अगर आप आउटिंग और थाने के शोकिन है तो आपको यह जगे बहुत पसंद आने वाली है झाल प्रफजर को झाल यहां पर रेश्टुडेंट कलब टैफे के साथ साथ आपको क्लोफिंग इलेक्रोनिक आइटम के शोरूम भी देखने की मिलेगी यह इतना पोपुलर प्लेस है कि यहां पर किसी ना किसी ब्रेंड की डेली कोई ना कोई परमोशन होती रहती है यहां परमोशन होती है झाल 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 इस फलोर पर जो है सारे कलब है और यह जो आप बिल्डिंग देख रहे हो सामने यह है साइबर आफ का अगर आप गुड़गाओं में सेफ एंड सिक्योर कलब लोकेशन देख रहे हो तो यह आपके लिए बैस लोकेशन है बाकी मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि आप यह जगे एक बाद जरूर विजिट करें झाल झाल अगर आपको ये वीडियो को लाइक करें शियर करें और अगर आप मेरे चैनल के हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक टू और पीज यूर सपोर्ट